अपनों से ही घिरती जा रही है कांग्रेस। लगातार बगावत के सुर कांग्रेस में तेज होते जा रहे हैं और ये बगावत के सुर विधानसभा चुनाव के समय भी देखने को मिले थे और लोकसभा चुनाव के समय भी यही स्थिति देखने को मिल रही है। पहले सचिन पायलट के करीबी हो या फिर अशोक गहलोत के करीबी हो, नेताओं के जाने का सिलसिला बरकरार रहा। अब हॉट सीटों की अगर बात कर ले, जिन हॉट सीटों पर लगातार कांग्रेस अपना दमखम दिखा रही थी, चाहे कांग्रेस के उम्मीदवार अपना दमखम दिखा रहे थे, उन हॉट सीटों पर ही बगावत के सुर तेज हो गए। पूर्व मंत्री, कांग्रेस सरकार में रहे पूर्व मंत्री अमीन खान, जो कि अपने ही उम्मीदवार के खिलाफ प्रचार प्रसार कर रहे थे, पार्टी विरोधी गतिविधियों के होने के चलते उन्हें छह साल के लिए निष्कासित कर दिया। अमीन खान जो कि उमेदाराम बेनीवाल के खिलाफ प्रचार प्रसार कर रहे थे, पार्टी के कद्दावर नेता थे, माना जा रहा था कि कहीं ना कहीं कांग्रेस उम्मीदवार के नेतृत्व में प्रचार प्रसार करेंगे, लेकिन हुआ उल्टा। उमेदाराम बेनीवाल के खिलाफ ही वो प्रचार प्रसार करने में लग गए। उसके बाद उनको छह साल के लिए निष्कासित कर दिया। इसके बाद नाम आता है पूर्व स्पीकर दीपेंद्र सिंह, उनके पुत्र बालेंदु सिंह, उनका नाम भी चर्चाओं में आया। उसको लेकर भी वैभव गहलोत, जो कि पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के पुत्र थे, उन्होंने भी शिकायत करी कि पार्टी गतिविधियों, विरोधी गतिविधियों में इनका नाम है। उसके बाद सुखजिंदर रंधावा, जो कि प्रभारी है राजस्थान से कांग्रेस के, उन्होंने दोनों को ही छह साल के लिए जो है निलंबित कर दिया। अब सवाल ये उठता है कि कांग्रेस पार्टी में शीर्ष नेतृत्व के जाने का सिलसिला जारी है। प्रदेश स्तर के शीर्ष नेतृत्व के जो नेता थे, माना ये जा रहा था कि ये लगातार पार्टी के लिए सक्रिय रहेंगे और पार्टी के लिए काम करेंगे, लेकिन अब इनके जाने का सिलसिला, इनको निष्कासित करने का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। एक तरफ प्रभारी सुखजिंदर रंधावा कहते हैं कि हम एकजुट हैं और एकजुट होकर मैदान में डटे हुए हैं, बीजेपी के खिलाफ हल्ला बोल हमारा जारी रहेगा। अशोक गहलोत भी कुछ इसी तरह का बयान देते हैं, गोविंद सिंह डोटासरा भी कुछ इस तरह का बयान देते हैं, नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली भी इस तरह का बयान देते हैं, लेकिन विरोध थमने का नाम नहीं ले रहा है, कलह थमने का नाम नहीं ले रहा है। ऐसे में कैसे कांग्रेस एकजुट होगी? यूँ कहें कि राजस्थान में कांग्रेस के अलग-अलग जिलों के नेता अब कांग्रेस छोड़ रहे हैं और कुछ जो है विरोध में उतर रहे हैं, उनको पार्टी निष्कासित करने में लगी है। बहरहाल इन दोनों नेताओं को निष्कासित कर दिया गया है छह साल के लिए, लेकिन सवाल यही बनता है कि राजस्थान में कांग्रेस कहाँ खड़ी है? कांग्रेस के नेता तो विरोध में उतर रहे हैं। पहले अशोक गहलोत और सचिन पायलट दो गुट बन गए थे, इन गुटों की चर्चा लगातार देखने को मिल रही थी। बीजेपी इन गुट को लेकर अलग-अलग आरोप लगाने में लगी थी, लेकिन अब अलग-अलग जिलों से नेता ही विरोध में उतर रहे हैं। माना जा रहा था जिस नेता का जिस जिले में दबदबा है वो निश्चित तौर पर पार्टी के हित में काम करेगा। इससे पहले भी जो नेता गए उनको लेकर भी गोविंद सिंह डोटासरा कह चुके थे कि पार्टी को अपनी मां मानकर आए थे, लेकिन पार्टी के विरोध में ही जा रहे हैं। ऐसे नेताओं को जल्द सबक मिलेगा। जब मजबूत स्थिति में कांग्रेस आएगी तो ये खुद लौट कर आएंगे। लेकिन अब यूँ कह सकते हैं कि अलग अलग जिलों से जिस तरह की घटनाएं निकलकर सामने आ रही है, इससे साफ जाहिर हो रहा है कि कांग्रेस की स्थिति डामाडोल होती हुई नजर आ रही है। Vasant Pandey, TV nine, Jaipur.